Banned items and exam day instructions for AIIMS MBBS 2017। Hello everyone, आप देख रहे हैं swarnim biology classes और मैं Shubham Tiwari. 28 मई को एम्स का एग्ज़ाम है और उस दिन आपको क्या पहन के और साथ में क्या लेके जाना है ये हम आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले प्लीज़ हमारा चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वो रेड कलर की नीचे वाली बटन दबाइए जिस पर सब्सक्राइब लिखा है और फिर एक बेल आइकन आएगा, उसे दबाएंगे तो लगातार आपको हम नोटिफिकेशन देंगे ताकि आपको अच्छे अच्छी फ्री में जानकारियाँ मिलती रहें। सबसे पहले आप क्या-क्या ले जा सकते हैं, तो आपके पास केवल तीन चीज़ें होनी चाहिए। पहला, admit card, valid admit card होना चाहिए, बिना उसके आपको क्लास में एंट्री नहीं मिलेगी। दूसरा, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ जो आपने फॉर्म फिलअप करते हुए दिया था। और थर्ड, एक वैलिड फ़ोटो इंक्लूडेड आईडी, एक ऐसी आईडी जिसमें आपकी फ़ोटो लगी हो और वैलिड हो। PAN card, driving licence, Aadhaar card, passport, वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन जेरॉक्स कॉपी लेके मत जाइएगा, ओरिजिनल आईडी चाहिए। इसके बाद आपको क्या लेकर या क्या पहनकर नहीं जाना है, तो नीट की तरह इसमें बहुत सारे नियम तो नहीं हैं, लेकिन कुछ बातें एम्स के द्वारा कही गई हैं वो हम आपको बता देते हैं। जैसे कि कैप्स, हेड गियर, कोई भी प्रकार का head gear, goggles, wrist watches और किसी भी प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, स्कार्फ या कुछ भी ऐसा कुछ जो है पहन के नहीं जाना है। कोई ऑर्नामेंट्स, गहने पहन के नहीं जाने हैं आपको। बेल्ट और घड़ी ये सब भी नहीं लगाना है। पैर में नॉर्मल स्लिपर होना चाहिए, न तो आप बड़ी हील वाले सैंडल्स पहनेंगे और ना ही शूज़। नॉर्मल और सिंपल कलर के कपड़े पहन के जाइए। इसके अलावा पेन, पेपर, पेंसिल, इरेज़र या किसी प्रकार की डिवाइस, कैलकुलेटर और बॉटल्स वगैरह आपके पास नहीं होनी चाहिए। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो प्लीज़ आप कमेंट करें। Thank you.